हमें शरीर माबाप से मिलता है लेकिन चेतना कहीं और से प्राप्त होती है हमें मनुष्य जन्मा आसानी से नहीं मिलता है 84 लाख योनियों के बाद हमें यह जीवन मिला है इस महा जीवन में अकेले को ही प्रवेश करना है साथ कोई नहीं जाएगा हमने अपने मन को कभी समझने का प्रयासी नहीं किया है मन चेतन होता है हमारे अंदर सभी शक्तियां रहस मई गले के नीचे होती है जिन्हें विक्सित करना है यह बात अनाज मंडी में चल रहे नए द्रश्टी कोन वाले शिवीर के पांचवे दिन पूज्य परम आले जी ने कही शिवीर के प्रारभ में आनन उत्सा भरने के लिए अरे रे मेरी जान है राधा मोरिया रे बपा मोरिया रे भजनो पर परम आले जी मागारगी जितेंद्र भावसार नित्यानंद श्रद्धा मा निर्मल जी केशो जी विवान जी सहीत सभी साधक जम कर थिरके परम आले जी ने कहा कि यह दूरलब देह है जिससे जगाना है नाभी के पास जो चक्र है उसे हम कुंडली कल्पबक्ष कहते हैं जब नीचे वाली शक्ति जागरत होती है तब उपर वाली शक्ति जागरत होती है जिसे हम पारस मनी कहते हैं इस थाई शक्तियों को जगाने क के लिए ग्यान होना ज़रूरी है ब्रेंड के भी दो भाग होते हैं जिसमें राइट वाला रहस्य का कारिय करता है हमें इसे ही जगाना है खरगौन से ब्यूरो के रिपोर्ट हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुलें